नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWS BHARAT और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। वक्त हो गया खास खबर का। इस समय पूरे देश में महिला सुरक्षा पर घमासान जारी है, तो वहीं देश के सबसे बड़े राज्य यानी कि उत्तर प्रदेश, जहां बड़ी आबादी के बावजूद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ महिलाओं के प्रति हमेशा से गंभीर रहे हैं। महिलाएं यूपी में खुद को सुरक्षित महसूस करती हैं, ये कहना है प्रसिद्ध समाजसेवी बबीता चौहान का, जिन्होंने आज उत्तर प्रदेश महिला आयोग के अध्यक्ष पद का पदभार ग्रहण कर लिया है। इस मौके पर उत्तर प्रदेश महिला आयोग की नवनियुक्त अध्यक्ष बबीता चौहान ने CNEWS BHARAT से बातचीत करते हुए कहा कि मैंने हमेशा समाज के बीच में काम किया, मैं महिलाओं की समस्याओं से पूरी तरीके से वाकिफ हूं। अब मैं खुद महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ूंगी और उनको आगे बढ़ाने का काम निष्ठा के साथ करूंगी।
बबीता चौहान कोई नया नाम नहीं, बल्कि वो नाम है जिसने अपनी पहचान, अपनी मेहनत, अपने संघर्ष और जनसेवा के आधार पर बनाई। तमाम जिम्मेदारियां निभाई हैं और निभा भी रही हैं, पर इस बार कुछ अलग जिम्मेदारी मिली है। वो जिम्मेदारी मिली है उत्तर प्रदेश महिला आयोग के अध्यक्ष पद की। बड़ा पद है और साथ साथ महिलाओं से जुड़ा पद है। कैसे निर्वाह करेंगी, रणनीति कैसे बनाई है, बबीता चौहान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे उनकी रणनीति के बारे में, क्योंकि जो अब तक पद थे वो पार्टी के पद थे, पर इस बार पद जनता का पद है और निर्वाह उससे भी बड़ा। कैसे देखती है?
जी बिल्कुल, पहले तो मैं आपके माध्यम से अपने संगठन का, अपनी पार्टी का और अपने माननीय मुख्यमंत्री जी का, केंद्र में माननीय प्रधानमंत्री जी का, सबका बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहती हूँ कि जिन्होंने मुझे इस इतने जिम्मेदारी पद के लायक समझा और उन्होंने मुझे जिम्मेदारी दी। बिल्कुल जैसा आपने कहा कि मैंने पिछले टाइम से बहुत सालों से मैं काम करती चली आ रही हूँ, तो क्योंकि मैं अभी जब अभी भी हूँ, लास्ट टाइम महिला मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष भी हूँ, मैं ब्रज क्षेत्र में भी अध्यक्ष रही थी और आपको मैं बताना चाहूँगी मैं पर्सनल लाइफ में भी बहुत सोशली बहुत आ, काम करती हूँ। तो निश्चित रूप से पद नाम के लिए एक अलग है, बट कैटेगरी वही है कि महिलाओं को सशक्त करने में हमारी क्या भूमिका हो सकती है। तो मुझे लगता है कि मेरे लिए कुछ ऐसा चैलेंजिंग नहीं है। तो और अब तो मेरे को इतनी सारी टीम भी मिली हुई है और बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके माध्यम से मैं महिलाओं के सशक्तिकरण पर बहुत अच्छा काम कर सकती हूँ। जी
आगरा से हैं, दायरा छोटा, ताज नगरी, अब दायरा उत्तर प्रदेश, 25 करोड़ की जनता, आधी आबादी की आप यहाँ पर पहचान बनेगी, कैसे निर्वाह करेंगी? कुछ कार्ययोजना मन में लेके आई होंगी, क्योंकि अब समाज सेवा नहीं बल्कि एक ऐसी सेवा है जिसमें आपकी जिम्मेदारी बहुत अहम है।
बिल्कुल आपने सही कहा, लेकिन मैंने आज ही कार्यभार संभाला है अपना। मेरी सारी टीम के यहाँ कुछ लोग भी आए हुए हैं, सबके साथ बैठते हैं और अभी हम अपनी रणनीति तैयार करेंगे। निश्चित रूप से कि हमारी एक बहुत ही ऊर्जावान टीम है और हम बहुत अच्छे से सारे उत्तर प्रदेश को संभाल पाएंगे। जी।
अगर वर्तमान की बात करें, महिला अपराध लगातार बढ़ रहा है, लगभग 90 के लगभग रेप हमारे देश में हो रहे हैं। कोलकाता की घटना भी आपने देखी है। क्या मानते हैं, कहाँ गलतियाँ हो रही हैं? कानून व्यवस्था में गलतियाँ हैं, संस्कारों में गलतियाँ हैं, या जो सोच है वो यहाँ गलत हो रही है?
<clears throat> देखिए, कोलकाता जैसी चीज़ों के लिए तो मैं कहूँगी कि जहाँ ना कानून है, ना संस्कार है, ना अ, कोई चीज़ ही नहीं वहाँ बची है जैसा हम देख रहे हैं यहाँ सारी चीज़ों में। तो अब उन पे तो मुझे क्या ही टिप्पणी करना है, क्योंकि ये तो सब एक बहुत बड़े सुधार की ज़रूरत है और वो सुधार तभी होगा जब कुछ बदलाव होगा। तो निश्चित रूप से कि वहाँ के बारे में तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण ये घटना थी कि जब इस तरह की घटनाएँ होती है तो मन बहुत दुखी होता है कि क्या होगा, लेकिन सब प्रयास कर रहे हैं कि वहाँ की स्थिति सुधरे और वहाँ जो भी दोषी हैं उनको निश्चित रूप से एक सज़ा भी मिलनी चाहिए और जो थी वो बच्ची महिला जो भी थी वो उनको न्याय मिलना चाहिए। तो सब कर रहे हैं अपने तरीके से काम। जी।
पहले समाज सेविका रही हैं, जिला पंचायत सदस्य भी रही हैं, महिला मोर्चा के उपाध्यक्ष भी हैं, पर गौर करने वाली बात है वो पद अलग थे और इस बार पद अलग है। एहसास कैसे देखती हैं महिलाओं का? वो एहसास आपने क्या तुलना की है कि अब इस तरह कैसे इसको बेहतर कर पाएंगी, क्योंकि लगातार महिलाओं के बीच में रही हैं, तमाम तरह की विंग भी आपके द्वारा चलाई गई है, कैसे यहाँ पर दुरुस्त करेंगी? क्योंकि अगर आप कहें पद जरूर यहाँ पर नया है, बड़ा पद है, अहम पद है, पर चूंकि जिम्मेदारी बड़ी है और जिम्मेदारी के साथ साथ एहसास कैसा रहा है, क्या आपका फीडबैक रहा है जिस पर आप काम करने का प्रयास सबसे पहले करेंगे?
<clears throat> देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर मैं अपने उत्तर प्रदेश की बात करूँ तो बहुत बदलाव आए हैं मेरे देखते देखते भी, कि जहाँ बिल्कुल अवेयरनेस नहीं हुआ करती थी, जहाँ नहीं है, लेकिन वहाँ की भी आज बच्चियाँ पढ़ रही हैं, लिख रही हैं, शहर में आ रही हैं, गाँव से शहर में आ रही हैं और काफ़ी कुछ बदलाव है जो तरक्की की तरफ है। लेकिन फिर भी क्योंकि जैसा आपने कहा, क्योंकि मैंने वो पंचायत वाली भी राजनीति मेरी मैंने की है और सारी चीज़ें की हैं। मैंने आपको बताया, मैं पहले भी बता रही हूँ कि महिला सशक्तिकरण के लिए आई हूँ और निश्चित रूप से हमारी सरकार बहुत अच्छे काम कर रही है। बहुत सारी योजनाएं ऐसी हैं केंद्र की और सर, राज्य सरकार की कि जो महिलाओं को सशक्त करने में जिनकी भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत सारी महिलाएं हैं जो इसका लाभ भी उठा रही हैं और आप जैसे रोज़ देखते होंगे कि महिलाएं सशक्त भी बन रही हैं। लेकिन फिर भी हमारा प्रयास ये रहेगा कि जहाँ तक हम उन योजनाओं को नहीं पहुँचा पाए, जहाँ तक उन बहनों को लाभ नहीं मिल रहा है, हम उनको निश्चित रूप से वहाँ लाभ दिलवाएंगे वहाँ, और उनको जहाँ भी हमारी ज़रूरत होगी, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में है, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में है, चाहे वो और भी किसी भी क्षेत्र में है, चाहे वो कानून के क्षेत्र में है, चाहे जिसमें भी जहाँ हमारी उपयोगिता होगी, हम वहाँ हर संभव प्रयास करेंगे कि वहाँ हम अपनी बहनों को, महिलाओं को सारी उनकी जो भी चीज़ें हैं उनको हम पूर्ण कर सकें।
एक सवाल मेरा और रहेगा यहाँ पर, हम लगातार देखते हैं महिलाएं न्याय के लिए भटकती हैं, परेशान होती हैं, थाने जाती, चौकी जाती हैं। क्या कोई महिला आयोग आप आई हैं, कोई ऐसी व्यवस्था बनाएंगी, कोई ऐसा प्रचार व्यवस्था बनाएंगी कि महिलाओं पर ये बात पहुंचे, कोई ऐसा नंबर बनाएंगी कि महिला आपसे संपर्क कर पाएँ, अपनी समस्या बता पाएँ, बेहतर रूप से आपको फीडबैक मिल पाएगा और व्यवस्था पे काम हो पाएगा?
मैं तो बस आपसे इतना ही कहना चाहूँगी कि आज मैंने पदभार अपना संभाला है, शायद आगे से आपको ये नहीं सुनने को मिलेगा कि कोई महिला थाने गई और उनको उनकी सुनवाई नहीं हुई। जी।
तो ये थी हमारे साथ बबीता चौहान, उत्तर प्रदेश महिला आयोग के अध्यक्ष। नीति है, रणनीति है, पुराना अनुभव है और साथ साथ समाज सेवा से जुड़ी रही हैं। एक पहचान है जनसेवा की, एक पहचान है समाज सेवा की, पर यहाँ पर पहचान है अध्यक्ष पद की। वो पद जो अहम पद है, वो पद जो निर्वाह का पद है, वो पद जो जिम्मेदारी का पद है। निर्वाह कैसे करेंगी वो आने वाला समय बताएगा, पर एक बात तो स्पष्ट है, जो पुराना अनुभव रहा है उससे निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश में महिलाओं के लिए एक विशेष व्यवस्था लागू करती नजर आएंगी। कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, CNEWS Bharat, लखनऊ।
फिलहाल इस खास खबर में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.